Our next preposition is better near. Near का means क्या होता है? In the sense of के पास. मतलब जब चीज़े हमारे विदीन शौर्ट इस्टेंस के अंदर होती है, then we will use the preposition near. जैसे, the dog is near the book. जैसे बेटा, अभी जब dog है, यह काहां बठा हुआ है, इस book के पास बठा हुआ. तो we will say that the dog is near the book. In the same day, यह जो जार है, यह भी इस book के पास पड़ा हुआ है. जैके, तो we will say, the jar is near the book. Next preposition is better over. Over को यूज करते हैं, in the sense of के उपर. जब कुल चीज हमारे उपर होती है, जैसे की जो fan है, fan काहां बेरे सिर्के उपर है, मेरे उपर है, तो we will say, the fan is over my head. जो fan है, वो मेरे सिर्के उपर है. In the same way, पेटा हम umbrella यूज करते हैं, तो umbrella काहां होता है, हमारे सिर्के उपर होता है. तो we will say, the umbrella is over my head. ठीके, in the same way, जो aeroplane होता है, जब वो अकाश में, स्काय में, fly करता है, तो बहां पे जो उपर हमसी preposition यूज होती है, वो क्या है, over. हम बोलते हैं, the aeroplane is flying over my house. Fine. Next use, बेटा, over का कैसे होता है, धखने के लिए. Means, चीजों को, जब हम धखना चाहते हैं, then we will use the preposition over. कैसे? जैसे बहुत जगा sure होता है. तो हम क्या करते हैं? हम अपने कानों को, अपने हाथों से ऐसे धखने होते हैं. Then, we will say, I put my hands over my ears. जैसे अभी, अभी मैंने क्या किया, अपने hands को अपने ears के उपर रखा, अपने कानों के उपर रखा. तो मैंने preposition overuse की. I put my hands over my ears. अपने इस चीजों को धखने के लिए, we use over. Fine, thank you.